कि सबसे पहले तो Delimitation Commission को हमने सिरे से reject किया हुआ है हमें कोई फरक नहीं पड़ता है कि उसके बारे में क्या फैसला आता है और जो Reorganization का Act है वो और भी Supreme Court के सामने Pending है 370 Pending है, सब कुछ Pending है तो जब बहुत चीज़े Pending है इस पे वो फैसला कैसे दे सकते हैं यह तो एक डी लिमिटेशन तो एक टैक्टिकल रिगिंग का एक प्रोसस था जो एलेक्शन से पहले रिगिंग कर ली होती है वो उन्होंने किया Majority को Minority में Convert किया Minority को Majority में Convert किया बीजेपी के हाख में तो इसलिए हमने पहले इसको reject किया हमने तो इसमें कोई पार्ट स्पेट भी नहीं किया इसकी discussion में यह बिलकुर सिरे से हम इसको खारिश करते हैं जी जुड़ी शेरी पर बरुसा रहा उस तरीके से लिए जुड़ी शेरी की जहां तक बात है एक गरीब जाएगा कहा हूँ है अगर आपको खुद मालूम है कि जो जस्टिस चंदर चूर ہے उनुने खुद है कि जो हमारे निचले लेवल की जो जुड़ी शेरी है जो लोवर कोट आ है, वो जमानत देरे से गब राते हैं तो अगर कोई कोट जमानत देरें से गवराती हो तो वो फैसला क्या करेंगी तो जुड़ी शेरी इस दा लास रिजार्ट पर एनिवान किसी के लिए भी आखरी उमिद जुड़ी शेरी होती है मगर अनफॉर्टनेटली मैंने पहले भी कई बार कहा है की एक वक्त था एमरजन्सी में उस वक्त की प्राइम मुशर सिटिंग प्राइम मुशर इंद्रा जी के खिलाप कोट का फैसल आया उसको अनसीड किया गया मगर आज ऐसा है के आज के वक्त जो कोट्स जमानत नहीं दे पाते हैं मैं जमान अदेली हो ते तो उन से पस्ट लेकि क्या हुआ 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 है